आज मैं आपको बताने वाली हूँ बोगेन वीला प्लांट के वारे में जो की आपने बहुत जगह देखा होगा और यह काफी फेमस प्लांट है यह काफी लोग लगाते हैं और इसको मेंटीन करना भी आक्छली में बहुत इजी है यह आप जसा कि देख सकते हैं हमारे यहां सारे वराइटी के हमारे पास बुगेन विला है हर एक गलर में आपको यहां पर देखते हम बोगेन विला है ह् även मेरी मदाया है उनको को बहुत शौक है उन्होंने आपakukan सारी कम्रेटी के लगा है हर एक लाम तर लकाया है और अब ही इतना अच्छा खिरा हुआ है हमने अपन ते हर एक विराइटी का है, पूरा फैला हुआ है, यहां से वहां तक से फर सिर्फ बोगेन विला ही लगा हुआ है, देखिए, कितना खूबसूरत, कितना सुन्दर लग रहा है, सुबह में एक बार आ करके उपर देख लेती हूं मैं, तो मेरा मन खुश हो जाता है, इतना सु शुश करके निम ख़ली का संगाटी है, तो थिसमार रही हो Цधा रही हुआ है, अपको मार्केट में बार्केट में अधार देखिए, सरसो खळी का लिकविद लनियु बार दालता है, तो यह दोनों फर्दिलाइजर ऋभu हैं है नान्य भरकेट में दालता आर तो आपकोöglichत सरसोखली का लिक्विड डाल दिया ऐसे करके आप टाइम टू टाइम इसमें डाल सकते हैं तो पौधो की जो प्रॉग्रस है वो बहुत अच्छी होती है यहां तो ममी ने गमले में लगाया हुआ है वैसे बोगेन विला का प्लांट जादा तर लोग जमीन में लगाते हैं तो इसकी क्रोथ बहुत अच्छी होती है अब चुकि हमारा घर टाउन में है शहर में हमारे घर में जादा जगर है नहीं तो इसलिए ममी ने सारा कुछ गमले में लगाया हुआ है बट स्टिल गमले में लगने के बावजूद इतना सुन्दर फूल आता है इसमें जैसा कि आप देख सकते हैं और इसमें एक चीज और नोटिस करने वाली बात है कि सिर्फ अपने अगर पौधा लगा दिया है और सिर्फ खाद दे रहे हैं तो ऐसे नहीं होगा इसमें आपको टाइम टू टाइम प्रूनिंग करने की भी ज़रूरत है जैसे प्लांट्स के अगर बहुत बड़े बड़े डाल हो गए है उनको आपको टाइम टू टाइम कट करना है कट करने से क्या होता है कि उसमें फूल आते हैं तब ही फूल आएगा अगर बहुत जादा उसमें डाल हो गया है तो फूल फिर नहीं आपाता है तो इसलिए आपको टाइम टू टाइम उसको कटिंग भी करना जरूरी है जैसे अभी रिसेंटली मैं कहूं तो एक महीने पहले सारे उस टाइम तक इतना फूल नहीं था थोड़ा बहुत फूल था तो उस टाइम ममी ने क्या करवाया कि सबको कटिंग करवा दिया सबका डाल कट करवा दिया तो डाल जैसे ही कट हुआ वैसे ही विदिन 15 डेज इसमें फूल आना शुरू हो गया वह भी इतना सारा आप देख सकते हैं तो इसमें यह भी जरूरी है कि इसको टाइम टू टाइम कट करना भी ज़रूरी है इसको प्रूनिंग करते रहना भी जरूरी है एक विराइटी हमारे पास यहां भी है बोगेनविला का यह देखें यह भी काफ़ी खिला हुआ है इसकी भी हमने अभी चटाई की थी और बोगेनविला की सबसी अच्छी बात है कि अगर आप कटिंग करते हैं चाटते हैं तो क्या करते हैं कि आप उसका अगर डाल भी लगा सकते हैं यह आपके ऊपर है तो अगर आप भो भी लगा देंगे तो वह डाल से भी लगता है सबसे चीज यह कि अपडम से भी इस पौदे को लगा सकते हैं लेकिन आप गर्मिओं के मौसम में यह ठंड के मौसम में डाल से नहीं लगाएं तो ज Pacer तो जब भी आपको डाल लगाना है गमले में से कट करके अगर आपको डाल लगाना चाहरे हैं तो हमेशा बारिश के मौसम में लगाएं बारिश के मौसम में आप डाल कट करके बोगेन विला का आप दूसरे जगा लगा सकते हैं तो इस तरह आप एक प्लांट से दो प्लांट कर सकते हैं तो याद रखे कि हमेशा बारिश में ही ये काम करें, बारिश में ही डाल लगाएं, कभी भी गर्मियों के मौसम में या ठंड के मौसम में डाल ना लगाएं। दूसरी चीज ये कि बोगेन विला में लाइट की इंपोर्टेंट बहुत जादा है। अगर आप ये पेर छाओं में लगाते हैं, जहां पे डारिक धूप नहीं आता है, तो फिर उसमें फूल नहीं आएगा। फूल आने के लिए डारेक सनलाइट का होना बहुत जिरूरी है। आप देखें, यहां पे बिल्कुल सनलाइट ये चट पे और बिल्कुल अच्छे से सनलाइट आ रहा है, तो ये इतना जादा खिलावा है। ये पूरा-पूरा आउटडोर प्लांट है, इसको इंडोर और आउटडोर में भी आपको इसको ऐसे जगह पे लगाना होगा जहां पे अच्छी सनलाइट आ रही हो, अच्छी धूप आ रही हो, तब ही ये खिलेगा, नहीं तो ये च्छाओं में उतना नहीं खिल पाएगा, खिलेगा आप च्छाओं में भी लगा सकते हैं, बट उस इसमें जादा फूल नहीं आएगा फिर तो फूल आने के लिए इसको सबस्यादा ज़रूरी है कि आप इसको डायरेक्ट सनलाइट में डालें ठीक है, और इसको जादा कुछ नहीं करना है, मेंटेन करना बहुत एजी है, जैसा कि मैंने बताया कि टाइम टू टाइम इसमें काँ डाल हो गए है, फूल कम है, छटाई कर दें आप इसकी, और अप छटाई करके उसको फिर लगा भी सकते हैं, एक से दो प्लांट भी कर सकते हैं, तो इसमें यह बहुत ही low maintenance प्लांट है, कुछ भी नहीं से करना है, और यह खुबसरत भी बहुत लगता है, और यह ऐसा है कि ये हर एक मतलब मुझे लगता है कि ये maximum जगा पे इसको लगाया जाता है या आदिर स्पे infused या पेरिस हो गया इंडिया हो ग्यां मलढ कि यह बहुत सारे इस में पाय गया है है और है यह काफी खूबशुरत भी लग्ता है आप देख सकते हैं कितना खूबशुरत की कमी है आप चाहे तो इसको जमीन में लगा ये बहुत सुन्दर होगा ये बहुत बड़ा पेर होता है बहुत ऊपर उपर तक उचाई पे बिल्डिंग के चछत पे तक जाता है ये बहुत सुन्दर होता है फिल्हाल के लिए इतना ही आई होप कि आपको हमारा वीडियो अच तो प्लीज लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजेगा तब तक के लिए बाइबाइ